आप सभी विद्यार्थियों का इस चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस टॉपिक में हम जनरल नॉलेज के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं और इसमें कुल 50 प्रश्न हैं और सभी प्रश्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो आइए बिना रुके हम इसे शुरू करते हैं। जो बच्चे इस चैनल पर नए हों चैनल को सब्सक्राइब कर लें। महाभारत के रचयिता कौन हैं? महाभारत के रचयिता कौन हैं? आंसर आपका होगा महर्षि वेद व्यास। अगला प्रश्न है, हवा महल कहाँ स्थित है? हवा महल कहाँ स्थित है? आंसर आपका होगा जयपुर, जो राजस्थान की राजधानी है। पृथ्वी और सूर्य के बीच, पृथ्वी और सूर्य के बीच कितनी दूरी है? आंसर आपका होगा लगभग 1500 करोड़ किलोमीटर। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लेता है? सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग 500 सेकंड लेता है। ये प्रश्न आप लोगों को कंफ्यूज करता है और आपका सही आंसर होगा 500 सेकंड, यानी 8 मिनट और 20 सेकंड इसका सही उत्तर होगा। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया महाद्वीप। और एशिया महाद्वीप में सबसे अधिक जनसंख्या भी है। कागज और बारूद दोनों का आविष्कार किस देश में हुआ है? कागज और बारूद दोनों देश, दोनों का आविष्कार किस देश ने किया है? आंसर आपका होगा चीन। किसे मसालों की रानी कहते हैं? किसे मसालों की रानी कहते हैं? आंसर होगा इलायची। शहीद दिवस कब मनाया जाता है? शहीद दिवस कब मनाया जाता है? 30 जनवरी को। रेगिस्तानी क्षेत्रों में उगने वाले पौधों को क्या कहते हैं? रेगिस्तानी क्षेत्रों में उगने वाले पौधों को क्या कहते हैं? कैक्टस। एशिया महाद्वीप में स्थित किस देश में सबसे लंबा रेलवे लाइन है? एशिया महाद्वीप में स्थित किस देश में सबसे लंबा रेलवे लाइन है? भारत। हम जो भी भोजन खाते हैं उसकी ऊर्जा किसमें मापी जाती है? हम जो भी भोजन करते हैं उसकी ऊर्जा कैलोरी में मापी जाती है। मानव शरीर का सबसे बड़ा जोड़ कौन सा होता है? घुटने का जोड़। क्रिकेट टीम में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? क्रिकेट टीम में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? ग्यारह। सोना और चांदी में कौन सा भारी धातु है? सोना और चांदी में सोना भारी धातु होता है। मोतियाबिंद रोग हमारे शरीर के किस अंग से संबंधित है? मोतियाबिंद रोग हमारे आंखों में यह रोग होता है। हम प्रत्येक वर्ष पृथ्वी दिवस किस दिन मनाते हैं? प्रत्येक वर्ष 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। जनसंख्या दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? आंसर होगा प्रत्येक वर्ष 11 जुलाई को जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। भारत का राष्ट्रीय पक्षी, आंसर आप जानते होंगे मोर। भारत में केसर का सर्वाधिक उत्पादन होता है, तो केसर का सर्वाधिक उत्पादन जम्मू कश्मीर में होता है। किस जानवर का पसीना गुलाबी रंग का होता है? आंसर होगा दरियाई घोड़ा। इस जानवर का जो पसीना होता है वह गुलाबी रंग का होता है। दुनिया की सबसे बड़ी मूर्ति स्टैचू ऑफ यूनिटी कहाँ स्थित है? आंसर होगा अहमदाबाद में, जो गुजरात राज्य में है। किसे भारत का मिसाइल मैन कहते हैं? तो भारत का missile man doctor APJ Abdul Kalam को कहा जाता है। हमारे शरीर का कौन सा अंग हमारे खून को शुद्ध करता है? हमारे शरीर का किडनी जो होता है वह हमारे शरीर के खून को शुद्ध करता है। एक ऐसे फल का नाम बताइए जिससे हमें प्रचुर मात्रा में विटामिन सी मिलता है। आंवला। जितने भी फल आपको मिले जो खट्टा हो वे सभी उनमें विटामिन सी होता है। किस रंग को शांति का प्रतीक कहते हैं? सफेद रंग को शांति का प्रतीक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, प्रायः सभी मानव में कितने दांत होते हैं? आंसर होगा बत्तीस दांत होते हैं। दुनिया का पहला हवाई जहाज किसने बनाया?
आंसर होगा आरविल राइट और विल्बर राइट, ये दोनों भाई थे, इसीलिए कहा जाता है हवाई जहाज का आविष्कार राइट बंधुओं ने किया था। शनि का सबसे बड़ा चंद्रमा कौन सा है? शनि का सबसे बड़ा चंद्रमा टाइटन है। कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया? कंप्यूटर का आविष्कार चार्ल्स बैबेज ने किया था। भारत में राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? भारत में 24 जनवरी को बालिका दिवस मनाया जाता है। पुस्तक वार एंड पीस, पुस्तक वार एंड पीस के लेखक हैं लियो टॉलस्टॉय। मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? आंसर होगा राष्ट्रपति। राष्ट्रपति को भारत का प्रथम व्यक्ति भी कहा जाता है। ए मेरे वतन के लोगों देशभक्ति गीत किसने लिखा? आंसर होगा प्रदीप नाम के व्यक्ति ने। वायु का दबाव किसके कारण होता है? वायु का दबाव घनत्व के कारण होता है। चीन असम के किस दिशा में स्थित है? चीन असम के किस दिशा में स्थित है? आंसर आपका होगा उत्तर दिशा में। माउंट आबू पर माउंट आबू पर जैन मंदिर का निर्माण किसने करवाया? आंसर आपका होगा बिमल शाह ने। बंगाल का विभाजन हुआ था। बंगाल का विभाजन सन उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में हुआ था। भारतीय फिल्म अभिनेता शत्रुघ्न सिन्हा किस राज्य से संबंधित हैं? ये बिहार राज्य से संबंधित हैं। अलीगढ़ किस उत्पादन के लिए मशहूर है? अलीगढ़ ताले बनाने के लिए विश्व प्रसिद्ध है। किस भारतीय राज्य में विशाखापट्टनम बंदरगाह है? आंसर आपका होगा आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम बंदरगाह है। अमरावती शैली की वास्तुकला किस राज्य से संबंधित है? आंसर आपका होगा आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से।
वह नदी जिसे दुख की नदी के रूप में जाना जाता है। आंसर आपका होगा दामोदर को दुख की नदी के नाम से जाना जाता है। पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ होती है? पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ होती है? आंसर होगा मस्तिष्क में। अगला आपका प्रश्न है, अम्लीय घोल का पीएच मान होता है। अम्लीय घोल का पीएच मान सात से कम होता है। इंकलाब जिंदाबाद का नारा सर्वप्रथम किसने दिया था? इंकलाब जिंदाबाद का नारा सरदार भगत सिंह ने दिया था। तो इसमें इंपॉर्टेंट प्रश्न, आप सभी लोग इसकी तैयारी जरूर कर लें। आप सभी विद्यार्थियों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।